हलो फ्रेंट्स वेल्कम टू आर चैनल मल्टी रोज लाइफ साथियों आज हम आपको बताएंगे ऐसा जबरदस नुस्का जिससे आपकी डाइबटीज यानी मदुमे की समस्या बेहद आसानी से दूर हो जाएगी आपसे यह भी निवेदन है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे प्लीज अभी सब्सक्राइब करें जो कि पूर्णेते फ्री है सब्सक्राइब के बाद सब्सक्राइब के साथ वाले आप्शन बेल को भी प्रेस करें ताकि ऐसी महात्वपून जानकारियों की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुँच सके दोस्तो डाइबटीज जिसे समान्य भाषा में मदुमे कहा जाता है साथियों हमारी बदलती जीवन शेली और खान पान की वजह से मदुमे के रोग में दिन प्रती दिन बडोतरी होती जा रही है और जिसका सबसे बड़ा कारण यही है खान पान पर नियंतरन ना होना हाल ही में हुए एक रिसर्ट से पता लगा है कि भारत की 30 साल से अधिक उम्र की 20 परतीशत जनसंक्या मदुमे से पीडित है दोस्तो मदुमे की समस्या हो जाने पर रोगी को पेशाब ज्यादा आने लग जाता है प्यास भी अधिक लगती है और भूक की भी वृद्धी होती है मदुमे होने पर केई और बिमारिया भी इस रोग के कारण हो जाती है सात्यों जिन में हार्ट प्रोब्लम, किड्नी खराब हो जाना, अलसर रोग, हड्डियों में दर्द, आखों को नुकसान आदी शामिल है दोस्तो एलोपैतिक में इसका कोई स्थाई इलाईज नहीं मिल पाया है परंतु आयरुवेद के उपाय, जीवन शेली में बदलाओ, तता खानपान की आदतों में सुधार दुआरा इस रोग को पूरी तरह नियंत्रित किया जा सकता है तो इसलिए दोस्तों हम लाएं हैं आपके लिए आयरुवेद का एक ऐसा जबर्दस नुस्का जो आपकी मदूमे की समस्या को जड़ से खतम करने में आपकी मदद करेगा और मदूमे से जुड़ी के बिमारियों से भी आपको बचाएगा तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं ये जबर्दस नुस्का चार हरे प्यास लें जड़ सहीद और इसको अच्छी तरह से साफ पानी से धोले क्योंकि इसकी जड़ में काफी मिट्टी होती है इसलिए आप इसे अच्छे से धोएं ताकि सारी मिट्टी साफ हो जाए अब इस प्यास को जड़ सहीद दो लीटर पानी में रात भर भिगो कर रख दे अब सुभा इस प्यास को पानी से निकालने और इस पानी को किसी सा बोटल या बर्तन में भरकर रख ले और साथ ये जब भी आपको प्यास लगे तो दिन भर आप इस पानी का ही सेवन करें कुछ दिनों तक इसका लगतार सेवन करें इसके सेवन से आपका शुगर रोग जड होती जा रही है दोस्तों इसके अलावा आप तुलसी के पत्तों का खाली पेट सेवन करें ये भी मदू में रोग के लिए लाबदायक होते हैं काले जामुन काले नमक के साथ खाएं इससे भी मदू में कंट्रोल लेती है अपने आहार में दालचीनी का प्रियोग करें ये साथियो डेली एक्सराइस करें मिठाईयों का सेवन ना करें ज्यादा तलाबुना खाने से बचें स्मॉकिंग और शराब का सेवन भी ना करें जितना हो सके कैल्शियम और विटामिन डी से भरपूर अच्छे संतुलित आहार का सेवन करें तो साथियो ये हमने आपको पता करें आपको पता है